इंदी में कर रहे हैं पालतू पशू तो सभी बच्चे ध्यान से देखेंगे गाएं एक पालतू पशू हैं गाएं एक पालतू पशू हैं गाएं सफेद काले भूरे रंग की होती हैं बच्चो गाएं कितने रंग की होती हैं तीन रंग की गाएं सफेद काले भूरे रंग की होती हैं गाएं के दो सींग होते हैं बच्चो गाएं के कितने सींग होते हैं दो सींग होते हैं गाएं के चार थन होते हैं गाएं के चार थन होते हैं गाएं की एक लंबी पूँच होती है गाएं घास खाती है गाएं घास खाती है गाएं की चार थांगे होती है गाएं हमें दूज देती है गाएं के दूज से हमें तकत मिलती है गाए के दूद से हमें ताकत मिलती है गाए को हम गव माता भी कहते है बचो आज हमने ऐसे करा है पालतु पशु तो हमने गाए के बारे में बताया है गाए एक पालतु पशु है वो तीन रंकी होती है सफेद, काले, बुरे गाए के दो सींग होते है चार थन होती हैं, एक लंबी पूँच होती हैं, गाएं घास खाती हैं, गाएं की चार टांगे होती हैं, गाएं हमें दूद देती हैं, गाएं के दूद से हमें तकत मिलती हैं, गाएं को हम गव माता भी कहते हैं सभी बचे ये ऐसे अपनी copy में लिखेंगे साफ साफ सुंदर सुंदर लिखेंगे उपर पहले heading डालेंगे पाल्तू पशू आज की date डालेंगे सुंदर सुंदर handwriting में लिखेंगे एक बर दुबाया से बढ़ देती हुँ मैं आपको गाए एक पालतू पश्चू है जब आप लिखोगे तो बोल बोल की लिखना सभी बच्चे गाए एक पालतू पश्चू है गाए सफेग काले बुरे रंग की होती है गाए के दो सीन होते है गाए के चार थन होते है गाए की एक लंबी पूँच होती है गाए घास खाती है गाए की चार टांगे होती है गाए हमें दूद देती है गाए के दूद से हमें ताकत मिलती हैं गाए को हम गव माता भी कहते हैं सभी बच्चे मात्राओं का ध्यान रखेंगे जैसे सींग पर बिंदू वाली आएगी मात्रा अंग की मात्रा कहते हैं से रंग में भी अंग की मात्रा आएगी सबी बच्चे अच्छे से लिखेंगे साफ साफ सुन्दर सुन्दर थैंक यू